Check the description to watch the video in your language. एक शांदार अंतरतार की यात्रा पर निकलने वाले हैं। यूआई स्कूटी जैसे चमककार की खोज के लिए एक ब्रहमांडी यात्रा पर निकलने के लिए तयार हो जाईए। ब्रहमान के विशाल विस्तार में बसी यूआई स्कूटी अतुल्निय अनुपात की एक लाल सुपरजायंट है। यह खगोलिय टाइटन हमारी आकाश गंगा में सबसे बड़ा ग्यात तारा है। यह एक उपादी है जो इसे दीप दिमान वैभव के साथ धारन करती है। एक दाल सुपरजायंट के रूप में यूआई स्कूटी तारकिये जीवन के परिपक्व चरण में है। इसके मूल में हाइड्रोजन समाप्त हो गया है और एक ऐसे आकार में गुबारा हो गया है जो मानव समझ से परे है। यह नक्षत्र स्कूटम के भीतर स्थित है। व्यास हमारे सूर्य से 1700 गुना अधिक है। तारा, आयतन के संदर्भ में आप यूआई स्कूटी के अंदर पांच अरब से अधिक सूरज फिट कर सकते हैं। अपने सिर को उसके चारों और लपेटने का प्रयास करें। यूआई स्कूटी के विशाल आयाम ही इसे एक कल्पना एक छोटे से संग्मर्मर के समान करें, जो ब्रहमांड के विशाल विस्तार में बमुश्किल एक कन है। अब हमारे सूर्य की कल्पना करें। यह इतना बड़ा है कि आप इसके अंदर लगभग 10 लाक प्रिथ्विया समा सकते हैं। दिमाग चक्रा देने वाला है न खेर, अपनी टोपी बनाए रखें क्योंकि हम इस तुलना को बिल्कुल नए स्तर पर ले जाने वाले हैं। हमारी आकाश गंगा आकाश गंगा में तार्किय आकार की मौझूदा चैंपियन युआई स्कूटी दर्स करें। यदि हमारा सूर्य एक समुद्रत्तिय गेंध है तो युआई स्कूटी एक गर्म हवा का गुबारा है। यह सही है। आप युआई स्कूटी के अंदर लगभग 1700 सूर्य फिट कर सकते हैं। यदि आपको युआई स्कूटी को पृत्वी के आकार के मार्बल से भरना है तो आपको उनमे से लगभग 1700 मिलियन की आवशक्ता होगी। या इसे दूसरे तरीके से कहिंग तो आप युआई स्कूटी के व्यास में एक सिरे से दूसरे सिरे तक पृत्वी को पंक्ति बद कर सकते हैं और आपके पास उनमे से लगभग 200,000 के लिए जगह होगी। लेकिन हमें बहुत अधिक बहकावे में नहीं आना आखिरकार आकार ही सब कुछ नहीं है। ये तुलनाय ब्रह्मांड और उसके भीतर के खगोलिय पिंडों के विस्मयकारी पैमाने को उजागर करने का काम करती हैं। वे हमें अंतरिक्ष की विशालता और उसमें नहित अनंत संभावनाओं की याद दिलाते हैं। यह स्पष ये विकास जो इसके भागय को आकार देता है। यह विशाल ब्रह्मांडिय महासागर में धूल और गैस के बादल या एक नहारिका के रूप में अपनी यात्रा शुरू करता है। गुरुत्वा कर्शन बल के तहत नहारिका सिकुर्टी है और केंद्र गर्म हो जाता है। ज जो खुशी-खुशी हाइड्रोजन को हीलियम में परिवर्तित कर रहा है। लेकिन यूआई स्कूटी सुपरजायन्ट इस चरण को काफी पहले ही पार कर चुकी है। यह विस्तारित और ठंडा होकर एक लाल महादानव बन गया है, जो इसके मूल में भारी तत्वों को जल रहा है। अंत्त, इसका इंधन समाप्थ हो जाएगा जिससे एक शांदार सुपर्नोवा विस्फोट होगा और एक घना कोर पीछे छूट जाएगा। यह एक सफेद बॉना, एक न्यूट्रॉन तारा या चरम मामलों में एक ब्लैक होल हो सकता है। यूआई स्कूटी का ज इगज ब्रहमांडिय प्रयोग शालाओं के रूप में काम करते हैं, जो वास्तव में आश्चरेजनक पैमाने पर सितारों के जीवन और मृत्यू की एक जहलक पेश करते हैं। यूआई स्कूटी और इसके जैसे का विशाल आकार और उर्जा उत्पादन तारकिय विकास मे अमूल्य अंतरद्रिष्टी प्रदान करता है, उन प्रक्रियाओं पर प्रकाश डालता है, जो जीवन के लिए आवशक तत्वों का निर्मान करते हैं, जैसा की हम जानते हैं। इसके अलावा, महादानव तारे आकाश गंगाओं को आकार देने में महत्वपून भूमी का निभाते हैं। उनका विसफोटक तब समाप्त होता है, जब सुपरनोवा पूरे ब्रह्मान में भारी तत्वों को फैलाता है, जिससे भविशे की पीडियों के तारे और संभावित रूप से ग्रह भी नश्ठ हो जाते हैं। जितना अधिक हम इन तार्किय टाइटन्स के बारे में समझेंगे उतना ही अधिक हम अपने ब्रहमान की व्यापक कारे प्रनाली के बारे में एक साथ मिल सकेंगे। संख्षेप में ये तारे एक भवे ब्रहमान के पहली के टुकरों की तरह हैं, जिनमें से प्रत्यक में बड़ी तस्वीर का सुराग है। इसलिए खोज हमारी रोजमर्रा की समझ से परे चमतकारों से भरे ब्रहमांड को उजागर करती है। जैसे ही हम अपनी ब्रहमांडिये यात्रा को पीछे मुड़ कर देखते हैं, तो हम विस्मय और आश्चरे की गहरी भावना से भर जाते हैं। हम ब्रहमांड की गहराईयों में उतर चुके हैं और अपनी आकाश गंगा, यूआई स्कूटी में ग्यात सबसे बड़े तारे के रहस्यों का पता लगा रहे हैं। इसके चौंका देने वाले आयाम हमें बेदम कर देते हैं। हमारे सूर्य से लगभग 1700 गुना अधिक त्रिज्या वाला यह विशाल लाल महादानव हमारे ग्यात सबसे विशाल खगोलिय पिंडो को भी बौना बना देता है। यह एक समुद्र तक की गेंद की तुलना रेत के कंड से करने की कोशिश करने जैसा है। और फिर भी यह असीम ब्रह्मांड महासागर में केवल एक इकाई है। हमने युआई स्कूटी जैसे सितारों के ज्वलंत जन्म से लेकर उनके नाटकी निधन तक के आकरशक जीवन चिकर का भी पता लगाया है। वे धूल और गैस के मामूली बादलों के रूप में शुरू होते हैं, उजवल बिजलीग्रों में विक्सित होते हैं और अंता महिमा की चमक में अपना अस्तित्व समाप्त करते हैं। यह एक दिवे नाटक है जो लाखों नहीं तो अर्बों वर्षों से चल रहा है। युआई स्कूटी और इसी तरह के सुपरजायन सितारों के अध्ययन के खगोलिय महत्व को कम नहीं किया जा सकता है। वे ब्रहमांडिय प्रयोगशालाओं के रूप में काम करते हैं, जो हमें पदार्थ की प्रकृती से लेकर जीवन की उत्पती तक ब्रहमांड के सबसे गहरे रहस्यों को सुलजाने में मदद करते हैं। उनका अध्ययन ब्रहमांड के अतीद, वर्तमान और भविश्य के बारे में हमारी समझ में भी सहायता करता है, जिससे हमें इसके भीतर अपने स्थान के बारे में अमूल्य अंतरद्रिश्टी मिलती है। फिर भी इन सुदूर आकाशिय दिगजों को देखना और उनका अध्ययन करना कोई आसान उपलब्धी नहीं है। इसके लिए अत्याधुनिक तक्नीक, नवीन तक्नीकों और सबसे महत्वपून बात, दुनिया भर के खगोल विदों की निरंतर जिग्यासा की आवशक्ता होती है। लेकिन पुरसकार इसके लायक हैं, क्योंकि हर नई खोज हमें ब्रह्मांड की भवे डिजाइन को समझने के एक कदम और करीब लाती है। युआई स्कूटी की विस्मयकारी प्रकृती के सामने, हम ब्रह्मांड में अपने स्थान पर एक नया दृष्टिकों प्राप्त करते हैं। यह हमें हमारी अपनी लगुता की याद दिलाता है। साथ ही हमारे आसपास के ब्रह्मांड को समझने और अन्वेशन करने की हमारी अविश्वस्नियक शमता की भी याद दिलाता है। जैसे जैसे हम अपनी ब्रह्मांडिये यात्राय जारी रखते हैं। आए अपने साथ यूआई स्कूटी का चमतकार लेकर चलें। जो उन असीम आश्चरियों का प्रमान है जो हमारी आकाश गंगा की तारों से सजी छत्री में हमारा इंतजार कर रहे हैं।